सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक हैं। और मॉर्निंग शिफ्ट वालों, कैसा आपका एग्जामिनेशन रहा? जैसा टेलीग्राम चैनल पे आप सभी बता रहे हैं कि एग्जामिनेशन टफ था और कुछ जो रिव्यूज़ हैं मेरे पास भी आए हुए हैं, जो मैक्सिमम मेरे टच में स्टूडेंट थे उनका आज जो मॉर्निंग वाली शिफ्ट में था उसमें ही एग्ज़ाम यहाँ पे कंडक्ट हुआ था। तो चलिए आज उसकी एनालिसिस करेंगे जो मॉर्निंग शिफ्ट में एग्ज़ाम कराया गया था। और फर्स्ट एग्जामिनेशन था ये आज के जो तीन दिन के जो एग्जामिनेशन होने उसमें फर्स्ट टर्न था। और काफ़ी चीज़ें इसमें देखने को मिली, क्या क्या चीज़ें इसमें नहीं थी। और साथ में सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के आसपास क्वेश्चन मेरे पास हैं जो एग्जैक्टली यहाँ पे पूछे गए हैं। उसके मतलब जो एग्जैक्टली आपको क्वेश्चन क्या पूछे गए थे वो मेरे पास पूरा डेटा है। तो मैं आपको बताऊंगा, उनके आंसर्स भी बेसिकली मैं आपको एक तरह से एक्सप्लेन कर दूंगा। और आप देखेंगे कि जितने क्वेश्चन मैं ये बता रहा हूँ उसमें से मैक्सिमम, मैक्सिमम मतलब सिक्सटी फाइव के अराउंड मैं बताऊँगा, उसमें से सिक्सटी के अराउंड ऑलमोस्ट मैंने करवाए हुए हैं। और जब पूरा पेपर उठा के आप देखेंगे अभी तो फोर्टी क्वेश्चन के आसपास, फोर्टी हम कह सकते हैं थर्टी क्वेश्चन के आसपास हमें एग्जैक्टली उसका पता नहीं चल पाया है। तो वो क्वेश्चन में से भी आप अगर आपको पता चलेंगे तो आप हमारे चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं, उसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं आपको, ठीक है। अगर आपने सिंसियरली स्टडी की थी, जो भी मैंने यहाँ पे एमसीक्यू डाले हुए थे, जो भी मैंने लेक्चर्स डाले हुए थे, जो भी मैंने आपको रिवीजन कराई थी लास्ट टाइम पे, तो आपका क्लियर होगा एग्ज़ाम, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा अगर आपने अच्छे से उसको किया था। अब मैं बताऊंगा कि कहाँ पे मैंने ये चीज़ें आपको करवाई थी और कैसे कैसे करवाया था, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए, अगर चैनल पे नए हैं कोई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और कल और परसों अभी दो दिन और एग्जामिनेशन है, अभी इवनिंग के शिफ्ट में भी है, तो जो इवनिंग वाले हैं प्लीज़ आप लोग अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दें। अपने जो क्वेश्चन आपके आए थे उसको मेरे व्हाट्सएप पे ज़रूर भेजें ताकि हम उसका एनालिसिस कर पाएँ, क्योंकि बेसिकली जो स्टूडेंट्स you know आप अगर नहीं बताएंगे तो मुझे पता कैसे चलेगा, ठीक है। तो इवनिंग वाले भी बताएँ और कल को जिनका एग्जामिनेशन है परसों है वो लोग भी मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर बताएँ। आज का हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो ऑलमोस्ट सभी सेक्शन से आए थे, ठीक है ना, लगभग सभी सेक्शन से कह सकते हैं, बाइफर्गेशन करके किया गया था। बट जो आपका कंपनी लॉ का सेक्शन है ना, उससे काफ़ी कम क्वेश्चन देखने को मिले थे। जो आपका legal aspect of the business है, जिसको मैंने लास्ट टाइम रिवीजन भी कराया था, उससे पूछे गए थे क्वेश्चन, बट अनएक्सपेक्टेड टाइप के क्वेश्चन थे। बेसिकली हम एक या दो क्वेश्चन उससे निकल के आया था, बाकी क्वेश्चन उससे नहीं पूछे गए थे, ठीक है। तो वन बाई वन स्टार्ट करते हैं आज के जो क्वेश्चन पूछे गए। पहला क्वेश्चन देखिए, रेजिडेंशियल स्टेटस का क्वेश्चन आया था। पूछा गया था कि रेजिडेंशियल स्टेटस, आप अपनी कॉपी में इसको नोट डाउन कीजिए क्योंकि मैंने अलग से इसको एक तरह से टाइप नहीं किया हुआ है, मेरे पास टाइम इतना नहीं था, तो मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग उसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं कि एक आइडिया लेने के लिए कौन से क्वेश्चन यहाँ पे आए हुए थे। पहला आया था residential status determine for which year. यहाँ पे बोला गया था कि रेजिडेंशियल जो रेजिडेंशियल स्टेटस है वो कौन सी ईयर के लिए डिटरमाइन किया जाता है, ये आपसे पूछा गया था।
और आपको मैंने चैनल पे एक सेपरेट वीडियो भी प्रोवाइड करवाई थी रेजिडेंशियल स्टेटस से, अभी भी आप उसको जाके खोल के देख सकते हैं। मैंने उसमें कहा था कि गारंटी के साथ एक क्वेश्चन आपका रिपीट होने वाला है इससे। अगर आपको अभी तक नहीं पता तो आप जाके चैनल पे उस वीडियो को देख सकते हैं। मैंने रिकमेंड भी किया था पहले भी, जब मैं रिवीजन करवा रहा था उस टाइम पे भी, कि इस वीडियो को ज़रूर देखना, मुश्किल से चौदह या पंद्रह मिनट की वीडियो है और आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। तो इस केस में आपका सीधा सीधा बनता था, प्रीवियस ईयर में इसको कैलकुलेट किया जाता है, तो ये आपका राइट आंसर बन जाता। सेकेंड पूछा गया था आपको आइसोक्वांट कर्व से, ठीक है ना। आइसोक्वांट कर्व मैंने तब करवाया था जब हम इकोनॉमिक्स का पार्ट कर रहे थे। इकोनॉमिक्स के पार्ट में बेसिकली आइसोक्वांट कर्व के अंदर हम क्या देखते हैं, दो चीज़ें हम देखते हैं, हमने बात करी थी, एक हम कैपिटल देखते हैं, दूसरा हम लेबर का, लेबर की बात करते हैं। तो इसके अंदर जो आइसोक्वांट कर्व आपका बनता है उसके अंदर कहा था कि ये जो लाइन है, आइसोक्वांट लाइन है, ये क्या रिप्रेजेंट करती है, तो बेसिकली ये आपके कॉस्ट को रिप्रेजेंट करती है, जो आपके टोटल कॉस्ट निकल के आ रही है तो उसको आउटपुट कॉस्ट जो भी निकल के आ रही है तो उसको रिप्रेजेंट करती है ये। उसमें अलग अलग ऑप्शंस आपको दिए गए थे, कॉस्ट दिया गया था, रेवेन्यू दिया गया था और इसके अलावा आपके और भी ऑप्शंस दिए गए थे, तो उसका कॉस्ट वाला आंसर आपका सही बनता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था ईगल कर्व आपसे पूछा गया था, ठीक है। ईगल कर्व आपके किस टाइप के गुड्स के लिए बनता है, तो ये आपका अलग अलग ऑप्शंस इसके अंदर प्रोवाइडेड थे। और ईगल कर्व वैसे इसमें प्री डिटरमाइंड नहीं किया गया था, ईगल कर्व हर किसी में बनता है, ठीक है। आपके जो बेसिकली नेसेसरी गुड्स हैं उसके केस में ही बनता है, आपका इन्फीरियर के केस में ही बनता है, गिफिन के केस में ही बनता है। तो जैसा कि मुझे बताया गया कि तीन चार ऑप्शन थे उसके अंदर, तो मेरे हिसाब से इसका गिफिन गुड्स होना चाहिए मोस्ट अप्रोप्रिएट मेरे हिसाब से, तो उसका देखेंगे जब ऑफिशियल आंसर की निकल के आएगी। और उसके बाद था ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट के सेक्शन, ये मैंने आपको कल भी करवाया हुआ था, ठीक है ना। जब मैंने Complete Revision आपको करवाई थी ना, तो उस दिन भी मैंने एम्फेसाइज दिया था, प्लीज़ इसको आप देख लेना। और ये भी कहा था मैंने आपसे कि ऑडिटर के सेक्शन को याद करने के लिए कोई आप स्टोरी बनाइए, उसको प्रैक्टिकल लाइफ से ऐड कीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अलग से मैंने स्लाइड में भी डाले थे और उसके पहले लेक्चर्स में एमसीक्यू भी हमने इसके किए थे। तो आपसे पूछा गया था कि इसका जो आपका जो अपॉइंटमेंट का, सॉरी बेसिकली जो क्वालिफिकेशन है वो किस में यहाँ पे बात करी गई है ऑडिटर की, सेक्शन आपसे पूछा गया था। उसका सेक्शन आपका बनता था जो आपका 149 सेक्शन, 140, 1, 139, 140, 141 सेक्शन आपका था। बेसिकली 139 जो सेक्शन है वो आपका डील करता है किससे, ऑर्डर के अपॉइंटमेंट से। 140 जो सेक्शन है वो आपका डील करता है किसके साथ, जो आप ऑडिटर को रिमूवेबल कर, रिमूव करते हो या फिर उसको एक तरह से वो रिजाइन करता है। और 141 करता है आपके जो क्वालिफिकेशन से रिलेटेड है उस सेक्शन में ये डील करता है। तो ये आपको पूछा गया था इसमें। उसके बाद था इंटरनल ऑडिटर। अब मैंने जब ऑडिटिंग का पार्ट कराया था उसके अंदर काफ़ी वास्ट नॉलेज मैंने आपको दी थी जो ऑडिटर के बारे में, और ये क्वेश्चन भी मैंने अच्छे से आपको बताया था इंटरनल ऑडिट क्या होता है, इसको इंटरनल ऑडिटर को अपॉइंट कौन करता है, इसको रिमूव कौन कर सकता है, ये सब कुछ हमने डिटेल में डिस्कस किया था। आपसे पूछा गया था इंटरनल ऑडिटर को यहाँ पे कौन रिमूव कर सकता है, तो उसका आंसर होने वाला था आपके पास मैनेजमेंट, बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट, ठीक है ना।
चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आपको दिया गया था क्वेश्चन के अंदर। ये क्वेश्चन मैंने अभी बताता हूँ कहाँ पे करवाया था। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दिया गया था, ग्रॉस प्रॉफिट आपको दी गई थी। ग्रॉस प्रॉफिट बेसिकली आपको किस पे दिया गया, ग्रॉस प्रॉफिट ऑन सेल आपको दिया गया था ये, ठीक है, क्वेश्चन के अंदर। और आपको पूछा गया था कि इसमें आपको वैल्यू ऑफ सेल्स निकालनी है। तो ये क्वेश्चन मैंने तब करवाया था, आपको अच्छे से याद होगा, जिस दिन मैंने कहा था कि ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है, आपको इसको कैलकुलेट करना है खुद से और मुझे आंसर बताना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन उस दिन करवाया था और इसमें मैंने सेल्स की वैल्यू नहीं पूछी थी आपको, मैंने क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू पूछी थी, बट क्वेश्चन का सेंस पूरा का पूरा वैसा ही है, क्लोजिंग स्टॉक हो या सेल्स हो, दोनों में आपको करना सेम चीज़ होती है, ठीक है। और मैंने क्वेश्चन भी सेम टू सेम फ्रेम था, मैंने भी ग्रॉस प्रॉफिट आपके किस पे दिया गया था, मैंने भी सीधे डायरेक्टली आपको ग्रॉस प्रॉफिट सेल्स की वैल्यू पे दिया था, ना कि कॉस्ट पे दिया था। तो उसको पहले आपको किस पे, कॉस्ट पे बदलना था, क्योंकि क्वेश्चन में भी, एग्जाम में भी, क्योंकि कॉस्ट, कॉस्ट आपको, कॉस्ट आपको गिवन थी, उसी के बेसिस पे आप ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट कर पाएंगे। ये ट्रायल बैलेंस, सॉरी, ये आपका ट्रेडिंग बैलेंस, ट्रेडिंग अकाउंट का क्वेश्चन था। ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर यहाँ पे क्या होता है, ये टोटल हम मान लेते हैं cost of good, basically cost of sales मान लेते हैं, और ये टोटल जो एक्सपेंसेस मिला लेके हैं हम यहाँ पर डेबिट में, इसके अंदर मटेरियल हो गया, आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गए, सब कुछ हमने इस पार्ट में मिला लिया। उसके बाद आपकी यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट निकल के आती है और राइट साइड में आपकी सेल्स आती है और नीचे आपका क्लोजिंग स्टॉक आता है, ठीक है ना। पै-, मैंने अपने क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक की बात करी थी, बट इन्होंने यहाँ पे सेल्स की पूछी है। लॉजिक पूरा का पूरा सेम था। आपको करना क्या था, सेल्स पे आपको पूछा था और दिया गया, I think जैसे आपको दिया गया था ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट ऑन अगर आपके सेल्स था ना, तो उसको कॉस्ट पे करने के लिए सीधे ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है, वन फोर्थ और वन फाइव का यहाँ पे गेम चलता है इसमें। और कैसे इसको निकालते हैं ये भी मैंने अच्छे से आपको बताया था। मैंने कहा था जिसका परसेंटेज आपको दे रखा है, जैसे आपको दे रखा है कॉस्ट ऑन से, जैसे आपको प्रॉफिट ऑन कॉस्ट दिया है तो कॉस्ट को हंड्रेड मानना है आपको। अगर आपको कॉस्ट ऑन आपको दिया है, प्रॉफिट ऑन सेल्स दिया है, तो सेल्स को आपको हंड्रेड मानना है, उसके बाद ही आपको इसकी कैलकुलेशन करनी थी, ठीक है। तो अगर आपने एक बार इसकी वैल्यू निकाल ली, क्या कौन सी, आपने ग्रॉस प्रॉफिट की वैल्यू निकाल ली, तो ऑब्वियस सी बात है ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट और ये आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हो गया, इस साइड में सारे हो गए, और दूसरा आपका ग्रॉस प्रॉफिट हो गया। तो ग्रॉस प्रॉफिट और ये दोनों ऐड करके जो बैलेंस नीचे आएगा वही राइट साइड का आपका किसका बैलेंस होगा, सेल्स का बैलेंस आपके पास होगा। तो ये आपके दोनों टैली करते थे, इस तरह से आपको इसको कैलकुलेट करना था। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था calculation of B P P B ratio M O S. ये क्वेश्चन मैंने एज it is करवाया हुआ था और एग्जाम में भी ये आपका सेम टू सेम रिपीट हो गया। मैंने भी एक ही क्वेश्चन के अंदर तीनों करवाए थे, एग्जाम में भी तीनों एक ही क्वेश्चन के अंदर आपका पूछ ले गए। तो अगर जिसने सिंसियरली इसको किया था तो उसको आराम से करके आया होगा, ठीक है। सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। आप अगर आप मॉर्निंग शिफ्ट में हैं तो जाके मेरी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, जो मैंने रिवीजन वीडियो कराई थी उसके अंदर जो न्यूमेरिकल मैंने डाला था ना, वही डिटो यहाँ पर पूछा गया था, जिसके अंदर आपको पहले पूछा गया था पीबी रेशियो, और फिर आपको बीईपी निकालना था और तीसरा आपको एमओएस निकालना था। आपको इसमें डेटा दिया गया था जिसमें आपको सबसे पहले पीबी रेशियो ही कैलकुलेट करना था, C upon S into hundred से आपको निकालना था, क्योंकि कंट्रीब्यूशन भी नहीं दिया गया था आपको। बेसिकली इसमें सेल्स की वैल्यू गिवन थी, वेरिएबल कॉस्ट की वैल्यू गिवन थी और फिक्स्ड कॉस्ट गिवन थी, तीन चीज़ें आपको दी गई थी इसमें। तो आपको एस माइनस बी सी करके कंट्रीब्यूशन निकाल लेना था और सेल्स की वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था। इसके अंदर अगर आप दो वैल्यू, एक दो वैल्यू भी एक वैल्यू भी निकाल लेते तो आपका आंसर इसमें निकल के आ जाता, अगर आप बी पीबी रेशियो भी इसमें निकाल लेते तो। उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन था वो था calculation of, calculation of goodwill with capitalisation method. ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कराया था, बल्कि मैंने आपको अगले दिन भी इसका जो अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया था कि मैंने किस तरह से इस क्वेश्चन को किया हुआ है, ठीक है। तो इसमें अमाउंट आपको दी गई थी, जैसे आपको कैपिटलाइज, कैपिटल की अमाउंट आपको दी गई थी और साथ में आपको जो नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न है वो भी आपको दिया गया था। तो आपको बोला था कि कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट मेथड से गुडविल की कैलकुलेशन कीजिए। तो सबसे पहले आपको वही करना था, आपको एक सुपर प्रॉफिट यहाँ पे निकालना था। सुपर प्रॉफिट कैसे निकालते आप, एवरेज प्रॉफिट में से आप नॉर्मल प्रॉफिट को माइनस कर देते। एवरेज प्रॉफिट आपका कैसे निकलता, एवरेज प्रॉफिट आपका क्वेश्चन में गिवन होता है और नॉर्मल प्रॉफिट कैपिटलाइज जो कैपिटल दी गई है उसमें से आप जितना परसेंट उसने यहाँ पे रेट ऑफ रिटर्न दिया है उससे मल्टीप्लाई करके उतना आप निकाल लेते। तो लास्ट में आपके पास जो वैल्यू निकल के आती उसको कैपिटलाइज करेंगे हंड्रेड पे, ठीक है ना। जैसे हमारे पास निकल के आए हंड्रेड, तो अगर टेन परसेंट आपका रेट है तो उसके हिसाब से आप हंड्रेड करेंगे और डिवाइड करेंगे टेन से, तो ये कैपिटलाइज हो गया। इस केस में ये वैल्यू निकलेगी गुडविल की वैल्यू। ऐसे इसको आपको कैलकुलेट करना था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कोरिलेशन का था और ये क्वेश्चन तो मैंने पता नहीं कितने बार आपको करवाया है कोरिलेशन वाला। इसके अंदर लिमिट पूछी गई थी, सिंपल सा क्वेश्चन था, प्लस वन से माइनस वन के बीच में है और मैंने आपको ये भी बताया हुआ था कि इन दोनों के बीच में प्लस वन है तो स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कोरिलेशन होता है, माइनस वन है तो आपका स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कोरिलेशन होता है, जीरो होता है तो आपका कोई भी कोरिलेशन इनके बीच में नहीं होता है। इनके कर्व को भी मैंने आपको समझाया था। देखिए मैंने कहा था जब पॉजिटिव होगा तो ऐसा कर्व होगा, निगेटिव होगा तो डाउनवर्ड कर्व होगा और कोई यहाँ पर अगर नहीं होगा तो ये ऐसे जो है आपका एक तरह से नब्बे अंश का कोण यहाँ पे बनता है, यानी कि रेक्टेंगल राइट एंगल आपका बनता है। इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। तो चलिए उसके बाद जो क्वेश्चन आया था वो आया था आपका कि क्लोजिंग स्टॉक, एक आपका क्लोजिंग स्टॉक है उसको आपको उसके अंदर आपको वैल्यू दी गई थी, क्लोजिंग क्लोजिंग स्टॉक की बुक वैल्यू दी गई थी और मार्केट वैल्यू दी गई थी, दो वैल्यू आपको दी गई थी और आपसे बोला गया था कि इसके अंदर जैसे बुक वैल्यू आपको ये बेसिकली हम कह सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड है और मार्केट वैल्यू आपके टेन थाउजेंड है। ये मैं हाइपोथेटिकल ले रहा हूँ, उसके अंदर कुछ और डिजिट होगी, बट उसके अंदर जो आपकी वैल्यू दिखा दी, एक्चुअल वैल्यू ट्वेंटी थाउजेंड दिखाई गई थी क्लोजिंग स्टॉक की। आपसे पूछा गया था कि कौन सा प्रिंसिपल्स का यहाँ पे वॉयलेशन हुआ है। तो बेसिकली ये प्रिंसिपल हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, सारे प्रिंसिपल किए थे हमने इसके अंदर। ये प्रिंसिपल हमने क्या कहा था, हमने कहा था कि जो प्रूडेंस कॉन्सेप्ट, प्रूडेंस हमारा कॉन्सेप्ट होता है या हमारा कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल होता है, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक होता है उसको दोनों बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू जो दोनों में से कम है उस पर हम दिखाते हैं, ठीक है ना। क्योंकि मैंने आपसे एग्जाम्पल भी दिया था कि हम फ्यूचर के लिए क्या करके चलते हैं, अपना सेफ चलते हैं हम, कि हमें अभी अभी हम क्लोजिंग स्टॉक कम दिखाएंगे तो अगर कल के दिन में हमें ज़्यादा प्रॉफिट भी होगा उससे तो वो हमारे बिजनेस के लिए फ़ायदा है। तो ये ही प्रिंसिपल आपसे पूछा गया था, ये सिंपल सा था, आप कंजर्वेटिज्म का प्रिंसिपल, आपका कॉन्सेप्ट ऑफ कंजर्वेटिज्म ये आपका बनता है इस केस में, राइट। अब था IT act का सेक्शन। IT act तो मैंने कल ही आपको करवाया था, ठीक है। इसके अंदर मैंने कितने सब चीज़ें आपको करवा दी थी, उससे पहले भी मैंने करवाया था। जो legal aspect of the business है उस उसका क्वेश्चन ये था, उसको दो बार मैंने रिवाइज कराया है। अगर आप प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो दो वीडियो हैं उसकी कंप्लीट रिवीजन की, एक वीडियो दोबारा कर, करवाई थी मैंने और एक पहले भी करवा चुका हूँ मैं उसकी। और एमसीक्यू तो उसमें है ही है, जो नॉर्मल एमसीक्यू हमने किए थे, उसके अंदर आपको सेक्शन पूछा गया था। बेसिकली IT act के अंदर कितने यहाँ पर सेक्शन है, I think यही पूछा गया था, सेक्शन या फिर you know part ऐसा कुछ पूछा गया था। फिर जीएसटी एप्लीकेबिलिटी डेट, ये तो सिंपल सा था, जीएसटी का मैं पूरा ही आपको करवाया है किस तरह की जीएसटी। और इंपॉर्टेंट जो लास्ट वीडियो मैंने बोला था ना, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक वाली वीडियो है, उससे एज it is सारे जितने टॉपिक मैंने बताए थे सारे आए हैं उससे, आप मैच कर सकते हैं। इस पर मैंने कहा था जीएसटी में आपको सिर्फ दो तीन चीज़ें पढ़नी है। एक तो आपको केस स्टडी टाइप की दी जा सकती है, चलिए वो तो नहीं आई, बट जो एप्लीकेबिलिटी डेट है वो आई। और जो मैंने कहा था कि टाइप ऑफ जीएसटी पढ़ लेना, उससे दो क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आए। पहला क्या, एप्लीकेबिलिटी डेट, ये तो आप सभी को पता होगा, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 इसका आंसर होता है। और दूसरा आपको पूछा था कि ये कितने टीयर पे काम करता है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था ये चार टीयर पे काम करता है, जिसके अंदर आपका एस जी एस टी होता है, सी जी एस टी होता है, आई जी एस टी होता है, यू टी जी एस टी होता है। ये चार मैंने आपको बताए थे और इन्हीं को मैंने याद करने के लिए भी आपको बोला था। तो ये क्वेश्चन एज it is यहाँ पे आ गया था। चलिए अब नेक्स्ट को जो, जो मेरे पास क्वेश्चन है वो है आपका section of qualification of auditor, ये आपका पहले ही पूछ लिया गया था। और एक और था क्वेश्चन ऑडिटिंग से, वो था आपका कि ऑडिटर का यहाँ पे जो, एक सेकेंड, हाँ चलिए उसको फिर डिस्कस करते हैं। उसके बाद हमारे पास था एनपीसी। एनपीसी मैंने फिर भी एम्फेसाइज दिया था, एनपीसी जरूर करके जाना। नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व, इससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ये मैंने पहले भी आपको बोला था और रिवीजन के टाइम भी आपको बोला था, और इससे क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है ना। और नॉर्मल क्वेश्चन आया है, जो मैंने करवाया था वही क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अंदर आपको पूछा था one standard deviation, two standard deviation और थ्री स्टैंडर्ड डेविएशन की यहाँ पे लिमिट बताओ। सिंपल सा था यार, sixty eight point two seven I think ये था, और ninety five point four four ये था, और आपका थ्री स्टैंडर्ड डेविएशन का होता है ninety nine point three seven होता है। ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, इसको ही आपको यहाँ पे टिक करना था, ये आपसे यहाँ पे लिमिट पूछी गई थी, राइट। तो ये आपने इस क्वेश्चन का देखा। उसके बाद टैक्सेबल इनकम थी, मैंने इनकम टैक्स सारी आपको करवाई थी, उसके अंदर मैंने जो अलग अलग हेड है, मैंने पाँच हेड भी आपको बताए हुए थे, ठीक है। पाँच हेड जो अलग अलग हेड हैं, उसके बाद मैंने बोला था कि आपको तो ये आपकी निकलती है, इसके बाद आपका जो है इसमें डिडक्शंस माइनस होते हैं, डिडक्शन आपको पता होगा, फिर उसमें आपका सेस यहाँ पे ऐड होता है। तो इस तरह से आपकी जो टैक्सेबल इनकम है वो यहाँ पे निकलती है। तो इसका भी एक क्वेश्चन यहाँ पे प्रैक्टिकल क्वेश्चन बेसिकली आया हुआ था, उसमें डिजिट आपको दी गई थी। उसके बाद पूछा गया था आर पी जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है आर पी एफ में कितना है, ठीक है। इनकम टैक्स में ये भी हमने डिस्कस किया था। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का दोनों का हमने कंट्रीब्यूशन डिस्कस किया हुआ है। इसके अंदर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है हमारा 9.5 परसेंट, ये आपको पता होगा। और एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन होता है आरपीएफ मतलब रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, इसका होता है 12 परसेंट का। ये क्वेश्चन निकल के आया था एग्जाम में, राइट। चलिए फिर आया था सब्सक्रिप्शन कैलकुलेशन। सब्सक्रिप्शन ये आया था आपका किससे रिलेटेड, जो आपका एनपीओ है उससे आया था आपका, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं उनसे ये क्वेश्चन आया था, जिसके अंदर आपको कुछ ओपनिंग सब्सक्रिप्शन दी थी, उसके बाद कुछ एडजस्टमेंट यहाँ पे दी गई थी, जैसे प्रीवियस ईयर का है, कुछ यहाँ पे एरियर है, कुछ यहाँ पे, तो नेट जो सब्सक्रिप्शन की अमाउंट है वो आपसे पूछी गई थी। इसके अंदर करना कुछ नहीं था, आपको जो प्रीवियस ईयर से होती हैं और जो एडवांस की होती हैं उनको माइनस कर देना होता है, जो करंट ईयर से रिलेटेड सब्सक्रिप्शन होती है वही आपको रखनी होती है, तो आपके पास नेट अमाउंट यहाँ पे निकल के आ जाती है। तो ये क्वेश्चन इससे रिलेटेड था। फिर आपको एक इंपॉर्टेंट जो मैंने आ, कल भी आपको रिवीजन के टाइम भी आपको बोला था कि ये चीज़ आप ज़रूर नोट कर लेना, क्या टाइप्स ऑफ एरर्स। जब मैं ऑडिटिंग करवा रहा हूँ तब भी मैंने बोला था, जब मैं रिवीजन करवा रहा था उस टाइम भी मैंने आपसे बोला था कि एरर्स वाले टाइप्स ऑफ एरर्स आपको याद रखने हैं, और आपको एक वैल्यू दे दी गई थी, यही क्वेश्चन हमने सेम किया हुआ है, सेम टू सेम, ठीक है। उसमें लिखा गया था कुछ ऐसा कि 500 को कुछ ऐसा 250 लिख दिया गया या ऐसा कुछ, तो ये किस तरह का यहाँ पे एरर होता है, तो ये बेसिकली हमारा टाइप्स ऑफ कमीशन का एरर होता है हमारा, ठीक है, एरर ऑफ कमीशन, क्योंकि इसमें क्लरिकल एरर हो गई ना, 500 डिजिट कुछ और लिख दी गई है, और यही जो एग्जाम्पल है वो हमने भी डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, हमारे पास सैम्पलिंग की बात आई थी। अब सैम्पलिंग के टाइप से भी मैंने आपको अच्छे से करवाए हुए थे, जिसमें प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग था, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग था, उसके अंदर से ये क्वेश्चन निकल के आया था। आपको एक केस केस स्टडी दे दी गई थी, आपको कहा था कि यहाँ पे आपको एक सर्वे कंडक्ट करना है इंस्टीट्यूशन में जाके, तो उसके अंदर आपको कैलकुलेशन डेटा कलेक्शन के लिए आप कौन सा मेथड यहाँ पे यूज करेंगे। आपको अलग अलग मेथड दिए थे, जैसे आपको सर रैंडम सैम्पलिंग का मेथड दिया था, कोटा सैम्पलिंग दिया था, और उसके अलावा आपको एक तरह एक और मेथड दिया गया था जो आपका एक तरह से क्लस्टर सैम्पलिंग था। तो मेरे हिसाब से इसका जो आंसर बनता है, जैसा क्वेश्चन का नेचर है उसके हिसाब से इसका आंसर होना चाहिए था क्लस्टर सैम्पलिंग, ठीक है ना। क्लस्टर सैम्पलिंग में होता क्या है कि हम अलग अलग क्लस्टर बनाते हैं, जैसे इंस्टीट्यूशंस अलग अलग इंस्टीट्यूशंस हैं उसके अंदर से अलग अलग क्लस्टर हम बनाएंगे, तो उस तरह से उसका डेटा का कलेक्शन किया जा सकता था।
फिर उसके बाद था आपके पास क्वेश्चन कि intrinsic value of the share, ठीक है, इसमें इंट्रिंसिक वैल्यू आपको निकालनी थी शेयर की। उसमें आपको कुछ यहाँ पे फैक्चुअल डेटा दिया गया था, जो आपको न्यूमेरिकल डेटा बेसिकली दिया गया था। तो उसमें आपको एक क्वेश्चन मैंने इसका भी आपको दिया हुआ था, जिसके अंदर हमने क्या बात करी थी कि जो हमने एक तरह से डी वन, डी वन बट्टे पी जीरो और उसके अलावा के ई के ई प्लस जी, ये फॉर्मूले का हमने क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ था। तो इससे भी यहाँ पे क्वेश्चन आया था कि ग्रोथ वाला जो फॉर्मूला है, हमने डी, डी वन कैसे निकालते थे हम, जो करंट ईयर का अभी डिविडेंट है उसको डी जीरो बोला जाता है, जो प्रपोज डिविडेंट है उसको डी वन बोला जाता है। तो अगर दस रुपये की वैल्यू है, ठीक है ना, अभी का जो करंट ईयर का है वो दस रुपये है डिविडेंड, अगर हमें लग रहा है कि ये दस परसेंट के रेट से बढ़ेगा तो हमारा डी वन की वैल्यू हो जाएगी ग्यारह रुपये, क्योंकि ये दस परसेंट क्या है, एक रुपया बनता है, और इसमें ये अगले साल प्लस होकर आपको डिविडेंड यहाँ पे मिल जाएगा। तो वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो आंसर आपके पास निकल आएगा। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन था वो ब्रांच अकाउंट का था। ब्रांच अकाउंट के अंदर बेसिकली सिंपल सा क्वेश्चन था, इसके अंदर कोई ज़्यादा और टफ नहीं था। आपसे दो टाइप की ब्रांच में दो टाइप की कॉस्ट होती है, जैसे आपको पता है इनवॉइस कॉस्ट होती है और आपके दो टाइप के वो होती है, मतलब प्राइस होती है। एक कॉस्ट प्राइस होती है, एक इनवॉइस प्राइस होती है। तो आपको इनवॉइस प्राइस दे दी गई थी वन फिफ्टी परसेंट के हिसाब से, यानी कि 150 का, और आपको बोला था कि इसकी कॉस्ट प्राइस निकालिए, तो आपको कुछ नहीं करना था, जो अमाउंट दिया गया था उसका आपको फिफ्टी परसेंट उसमें से लेस कर देना था, तो वो हंड्रेड परसेंट पे आपके निकल जाती, वो आपकी कॉस्ट प्राइस पे आंसर निकल जाता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था पार्टनर्स प्रॉफिट पार्ट कैलकुलेशन, यानी कि पार्टनर्स का अलग अलग रेशियो दिया गया था। इसके पार्टनर्स के हमने काफ़ी क्वेश्चन किए हुए हैं, राइट। इसके अंदर आपको रेशियो, सिंपल सा रेशियो दिया गया था अलग अलग, जैसे two is to three is to five, तीन पार्टनर इसके अंदर थे, एक पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उसके अंदर उससे पूछा गया था कि आपको बेसिकली डेथ का भी टाइम पीरियड दिया गया था, तो उस केस में आपको बोला था कि ये आपका बी पार्टनर जो है उसकी सी एस कितनी बनते हैं, यानी कि उसका कितना हिस्सा यहाँ पर बनता है, टोटल प्रॉफिट भी आपको यहाँ पर गिवन था। तो करना कुछ नहीं था, टोटल प्रॉफिट को आप मल्टीप्लाई करते हैं जो इसका हिस्सा है उसके साथ में, और मल्टीप्लाई कर देते कितने मंथ्स का निकालना है। बेसिकली इसमें अकॉर्डिंग टू मी थ्री मंथ्स का यहाँ पे निकल रहा था, तो ये आपका आंसर इसमें निकल आता, ठीक है। उसके बाद था आपका maximum limit of partner. Maximum limit of partner basically ये क्वेश्चन काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें आपको कहीं पर ही हंड्रेड पार्टनर मिलेंगे, ठीक, पार्टनरशिप फर्म के केस में, बट उसमें हंड्रेड ऑप्शन कहीं पे नहीं था, तो मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर बनता था फिफ्टी, ठीक है। क्योंकि मैंने भी कुछ एमसीक्यू के पार्ट कराए उसमें हंड्रेड था, क्योंकि लेटेस्ट जो अमेंडमेंट आया उसमें हंड्रेड कर दिया गया इसको, बट जो काफ़ी क्वेश्चन जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था उसके अंदर आ, बताया गया कि फिफ्टी जो हंड्रेड वाला ऑप्शन है वो है ही नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आप फिफ्टी इसको चूज कर सकते हैं, पुरानी जैसा कि पहले फिफ्टी भी इसकी लिमिट थी।
अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज़ का क्वेश्चन आपके पास आया था। पार्टनरशिप के केस में जो अनरिकॉर्डेड एसेट होती है और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी होती है तो उसको कहाँ पे यहाँ पर ट्रांसफ़र किया जाना चाहिए, ये आपसे पूछा गया था अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी को। तो इसका आंसर बन रहा था आपका कि डेबिट साइड हम रियलाइजेशन अकाउंट के डेबिट में हम इसको करेंगे ट्रांसफ़र अनरियलाइज जो आपकी लाइबिलिटी है उसको। उसके बाद था आपका नेक्स्ट क्वेश्चन था loss on sale of sinking fund था। एक सिंकिंग फंड को जब हम सेल करते हैं तो उसमें जो लॉस होता है वो यहाँ पे कहाँ आपका डाला जाता है, कहाँ ट्रांसफ़र किया जाता है। तो आपके पास ऑप्शन कुछ ऐसे थे, कैपिटल रिजर्व का था, प्रॉफिट एंड लॉस का था, सिंकिंग फंड का था, सिंकिंग फंड रिजर्व का। तो ऑप्शन सही था सिंकिंग फंड वाला ही। सिंकिंग फंड रिजर्व के अकाउंट में इसको ट्रांसफ़र किया जाएगा, जो प्रॉफिट एंड लॉस दोनों। डेप्रीसिएशन कैलकुलेशन का सिंपल सा मेथड था। डेप्रीसिएशन के आपके मैंने दोनों मेथड करवाए थे, आपके स्ट्रेट लाइन मेथड भी कराया था और डब्ल्यू डी बी मेथड भी मैंने करवाया था। इसके अंदर आपको क्वेश्चन में दिया गया था सिंपल सा वैल्यू दी गई थी और आपको बोला था कि जो स्ट्रेट लाइन मेथड, जो डब्ल्यू डी बी मेथड है उससे आपको यहाँ पे डेप्रीसिएशन का कैलकुलेशन करना है। लास्ट में एसेट को बेच दिया गया था एक हज़ार रुपये में, आपसे पूछा गया था प्रॉफिट कितना हुआ, तो आपको कुछ नहीं करना था, जो अमाउंट दी गई है उससे हर साल आपको टेन परसेंट या ट्वेंटी कितना फिफ्टीन परसेंट जो भी आपको अमाउंट दी गई थी उसका आपको माइनस करते रहना था, जो भी डेप्रिसिएट वैल्यू है उससे आपको माइनस करना था तीन साल तक। उसके बाद लास्ट में आपको वन थाउजेंड उससे माइनस कर देना, क्योंकि ये आपने सेल आउट कर दी, जितना अमाउंट बचता था वो आपका प्रॉफिट का अमाउंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आया था आपका वो आया था सेबी के फंक्शन से। सेबी मैंने आपको करवाया हुआ था और ये ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवाया था कि सेबी के अंदर कौन सा फंक्शन सेबी करता है। उसके अंदर जो अलग अलग ऑप्शन आए थे वो ऑप्शन मैंने अपने एमसीक्यू में कवर किए हुए थे। उसमें एक अलग सा ऑप्शन था, वो था आपका कि सी इक्विटी सी इक्विटी शेयर्स की वेल्थ को बढ़ाना, तो क्या रेट को बढ़ाना बेसिकली हम कह सकते हैं। तो इक्विटी शेयर्स के रेट को बढ़ाना सेबी का जो काम है वो नहीं होता है। बाकी के जो तीन ऑप्शन होंगे आपके वो सही इस केस में बनते थे, ठीक। उसके बाद आपके पास आया था स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का फॉर्मूले का बेसिकली पूछा गया था क्वेश्चन स्टैंडर्ड कॉस्टिंग से। बेसिकली वो फॉर्मूला डायरेक्टली नहीं आया था, वो एक तरह से थ्योरी के फॉर्म में पूछ लिया गया था कुछ आ, उस उसमें ऐसे कि आपका स्टैंडर्ड के साथ में एक्चुअल का कंपैरिजन किया जाएगा, इसको मल्टीप्लाई किया जाएगा एक्चुअल रेट के साथ में, तो क्या आपके पास निकल के आएगा, कुछ इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। वो आपका स्टैंडर्ड कॉस्ट का फॉर्मूला होता है। उसके बाद आया था आपके पास कि करेक्टरिस्टिक पूछी गई थी स्टैंडर्ड कॉस्ट की, उसमें से भी आपको ऑप्शन चूज करना था कि स्टैंडर्ड कॉस्ट की कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक यहाँ पे होती हैं, ठीक है ना। और उसके बाद आपके पास प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला यहाँ पे आया था, जो स्टेट का पोर्शन है बेसिकली उसके अंदर, तो प्रोबेबल एरर का फॉर्मूला आपको इसमें कैलकुलेट मतलब आइडेंटिफाई करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टैंडर्ड डेविएशन से आया था।
आपसे पूछा गया था कि पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन की क्या वैल्यू रहती है, ये आपसे पूछा गया था। तो इसकी होती है अंडर रूट लैम्डा, इसको इसकी वैल्यू यहाँ पे होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो था आपका कि एक्सट्रीम वैल्यू से कौन इफेक्ट होता है। ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया था और जब मैं रिवीजन करा रहा था उस टाइम पे भी मैंने आपको बताया था ये चीज़ कि जो मीन होता है वो एक्सट्रीम वैल्यू से इफेक्ट होता है, क्योंकि एक्सट्रीम वैल्यू की मैंने अच्छे से समझाया भी था आपको कि ये जो फर्स्ट और लास्ट की वैल्यू होती है इनको एक्स जो आपकी है एक्सट्रीम वैल्यू बोला जाता है। जो मीन, जो मीडियन होते हैं उनसे ये इफेक्ट नहीं होते हैं, मोड से भी ये इफेक्ट नहीं होते हैं, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन से भी इफेक्ट नहीं होते हैं। बट जो आपका मीन होता है ना, मीन में हम क्या करते हैं, सारी ऑब्जर्वेशन को यहाँ पे इंक्लूड करते हैं। That's why ये जो मीन होती है वो आपके एक्सट्रीम वैल्यू से इफेक्ट होता है। तो आपका आंसर बनना था इसके अंदर मीन। उसके बाद था आपके पास sweat equity share. Sweat equity share मैंने आपको तीन या चार बार करवाया था। मैंने कहा भी था कि आप इसको एग्जांपल भी दिया था कि जो आपका एम्प्लॉय है वो क्या करता है, खून पसीना लगाता है, यानी कि स्वेट, उसका पसीना कंपनी के काम आ रहा है, उसकी मेहनत कंपनी के काम आ रही है, तो वो किस स्वेट इक्विटी शेयर किसको इश्यू किए जाते हैं, ये सिंपल से आपसे पूछा गया था। इसके अंदर सिंपल से आपको क्या टिक करना था, एम्प्लॉई और जो मैनेजर है बेसिकली उनको ये, ये यहाँ पे इश्यू किया जाता है, यही ऑप्शन राइट था उसके केस में। उसके बाद शॉर्ट वर्किंग का था और रॉयल्टी अकाउंट मैंने बहुत अच्छे से आपको करवाई थी, जिसके अंदर एग्जांपल्स भी मैंने डाले थे, चार या पांच एग्जांपल्स मैंने प्रैक्टिकल भी करवाए हुए हैं। उसके अंदर क्या शॉर्ट वर्किंग होती है, कैसे उसका यहाँ पे वो किया जाता है, आगे फॉरवर्ड किया जाता है, ठीक है, ये सब चीज़ें, क्या इसमें मिनिमम रेंट होती है, क्या डेड रेंट होता है, ये सब चीज़ें मैंने आपको अच्छे से करवाई थी। इसी का सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि शॉर्ट वर्किंग कब होती है। तो शॉर्ट वर्किंग सीधी सी बात है, जो हमारा क्या होता है, मिनिमम रेंट जो हमारा ज़्यादा हो जाता है किससे, जो आपकी जो एक्चुअल रॉयल्टी है उससे। तो उस केस में जो लॉस होता है वो किसको होता है, जो यहाँ पे बिजनेस कर रहा है, ठीक, जिसने जि, जिसने यहाँ पे पे आउट करना है, यहाँ पे जो रॉयल्टी पे करनी है उसको यहाँ पे लॉस होता है इस केस में, क्योंकि आपकी मिनिमम रेंट की अमाउंट आपको पे की जाएगी एज़ कंपेयर टू आपकी जो एक्चुअल रॉयल्टी थी। तो excess of minimum rent over royalty इसका सही आंसर बनता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आपके पास था इससे कैपिटल रिजर्व का। कैपिटल रिजर्व में आपको पूछा गया था कि जब ये क्वेश्चन तो एज it is आया था, जिसमें मैंने आपको बोला भी था कि issue of debenture less than asset value होती है तो वो ये कैपिटल रिजर्व होता है, क्योंकि इसके अंदर मैंने आपको प्रैक्टिकल भी करवाया हुआ था, ठीक है। प्रैक्टिकल के अंदर मैंने दो चीज़ें आपको बोली थी कि एक कैपिटल रिजर्व होता है और दूसरा आपका होता है गुडविल का अमाउंट, ठीक है। और मैंने कब कहा था ये कैपिटल रिजर्व होगा, जब आप पेमेंट कम कर रहे हो उसकी एक्चुअल एसेट से, उसकी एक्चुअल एसेट की वैल्यू ज़्यादा है और आप पेमेंट यहाँ पे कम कर रहे हो, उस केस में जो अमाउंट बनती है वो आपकी कैपिटल रिजर्व की अमाउंट बनेगी।
लेकिन गुडविल की अमाउंट क्या बोली थी मैंने कि जब आप क्या कर रहे हो, पेमेंट ज़्यादा कर रहे हो as compare to his assets value, तो उस केस में जो एक्सेस अमाउंट आप पे कर रहे हो वो गुडविल की अमाउंट बनती है, ठीक है। आप किसी क्वेश्चन में आया था कि आपको कम पे कर रहे हैं, आप डेट इश्यू कर रहे थे बेसिकली, तो ये आपका हो गया अदर देन कैश का फॉर्म, जिसके अंदर आप जो एसेट के बदले में डेट यहाँ पे इश्यू कर रहे हैं, राइट। तो उस केस में आपको क्या करना था, उसका कैपिटल रिजर्व आपका आंसर बनना था, क्योंकि एसेट की वैल्यू ज़्यादा दी गई थी और जो डिबेंचर्स की वैल्यू है वो यहाँ पे कम थी, जो इश्यू आप डिबेंचर कर रहे हैं, तो इस केस में कैपिटल रिजर्व आपका बनता है। फिर था आपका इंट्रिंसिक वैल्यू ऑफ शेयर्स आपको निकालने को था, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। Equity fund is not affected by, अब आपको यहाँ पे पूछा गया था कि इक्विटी फंड आपका किससे इफेक्ट नहीं होते हैं, कुछ ट्रांजैक्शंस आपको दी गई थी, तो उसके अंदर बेसिक सा था ये, इसके अंदर आपको देखना था कि कहाँ कहाँ पे इक्विटी में हमारे जो इक्विटी है, इक्विटी के अंदर बेसिकली क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं। इक्विटी शेयर होल्ड शेयर्स नहीं है ये, इक्विटी का मतलब है कि हमारे शेयर कैपिटल जो है, इक्विटी के अंदर इक्विटी शेयर्स भी आ गए, प्रेफरेंस शेयर्स भी आ गए हमारे, तो ये सब इनमें इंक्लूडेड रहते हैं। इसमें आपको अलग-अलग ऑप्शंस थे, आपको चूज करना था। फिर आपका फाइनेंसिंग डिसीजन का क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन मैंने आपको बहुत अच्छे से कराए थे, तीनों पार्ट कराए थे आपके, जो इन्वेस्टिंग, इन्वेस्टिंग, ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग, तीनों मैंने अच्छे से कराए थे ये आपके फंड कैश फ्लो और कैश फ्लो के केस में। और तो उसके अंदर आप क्या करते हो, तीन तरह के डिसीजंस आपके होते हैं, जिसमें मैंने बोला था कि जो आपकी फाइनेंसिंग डिसीजन है उसके अंदर आप क्या कर रहे हो, फाइनेंस करोगे डिफरेंट सोर्सेज से, फाइनेंस को कलेक्ट करोगे, तो उस केस में शेयर्स था आपका, डिबेंचर्स था आपका, लॉन्ग टर्म लोन थे, तीन सोर्सेज मैंने आपको बताए थे। तो यही आंसर आपको चूज करने थे उसमें फाइनेंसिंग वाले एक्टिविटी के अंदर, ठीक है। फिर था आपका calculation of the interest in hire purchase. Hire purchase के अंदर कैलकुलेशन करनी थी इंटरेस्ट की, ये भी मैंने आपको सिखाया था कैसे करना है। बेसिकली मैंने पहले ही आपको बोला था कि जो हायर परचेज का अमाउंट होता है ना, वो आपका ज़्यादा पे किया जाता है as compare to his cost price, ठीक है। तो जो उसका एक्चुअल प्राइस है उससे ज़्यादा जो हम पेमेंट करते हैं वो हायर परचेज प्राइस होता है। इस केस में आपको इंस्टॉलमेंट डाउन पेमेंट दी गई थी और इंस्टॉलमेंट दी गई थी, उन सबको आपको ऐड करना था as compare to his original cost, तो जो डिफरेंस आता वो आपका इंटरेस्ट का अमाउंट बनता, ठीक है, सिंपल सा था ये। उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन, एक आंसर क्वेश्चन आया था, वो फीफो मेथड का था, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट का था ये। इसके अंदर आपसे अलग-अलग जो, अ, अमाउंट दी गई थी उसके अंदर फिर लास्ट में पूछा गया था आपसे कि क्लोजिंग स्टॉक आपको बताना है। इसके अंदर करना क्या था, इसके अंदर आपको basically first in first out का क्या मतलब होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट का मतलब होता है कि आपका जो, अ, आपके जो, जो सबसे पहले आपने खरीदी है, जैसे अभी जो रिसेंट में आपने जो, अ, यहाँ पे ख़रीदा है, जो मटेरियल आपने ख़रीदा है वो सबसे पहले आपका आउट होगा। तो रिसेंट नीचे से आपको स्टार्ट करना था, तो लास्ट में जाते जाते जो अमाउंट बच गई उसको उसके रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास क्लोजिंग स्टॉक निकल के आ जाते हैं, ठीक है। 800 के आसपास कुछ दिया गया था, तो स्टार्टिंग से नीचे से आपको स्टार्ट करना था इसके केस में, क्योंकि आप फर्स्ट इन फीफो मेथड लो, लीफो होता तो लास्ट इन फर्स्ट आउट का मतलब होता कि आप ऊपर से इसको स्टार्ट करते हैं।
चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन था रेशियो एनालिसिस का। बेसिकली सिंपल सा क्वेश्चन था, उसके अंदर आपको एक रेशियो पूछी गई थी, तो इसका मुझे कंफर्म नहीं मिल पाया कि क्या रेशियो थी वो, लेकिन प्रोप्राइटरी रेशियो टाइप का कुछ था। फिर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर करेक्टरिस्टिक यहाँ पे पूछा गया था कि अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपका किस तरह का होना चाहिए। ये भी मैंने क्वेश्चन आपको कराया था, एज इट इज़ क्वेश्चन कराया था, जिसके अंदर मैंने बताया था कि इसके अंदर क्या होनी चाहिए, रिलायबिलिटी होनी चाहिए, एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए और साथ में ही फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। ये तीन चार मैंने आपको बताई थी, तो उसमें ये भी रिलायबिलिटी पूछा गया था, तो मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर रिलायबिलिटी होना चाहिए। अगर रिलायबिलिटी नहीं हुआ तो इसका फ्लेक्सिबिलिटी तब भी होना चाहिए, या ट्रांसपेरेंसी था तो ट्रांसपेरेंसी इसका होना चाहिए। इस तरह से ये आपका इस तरह का क्वेश्चन था। उसके बाद था आपका sub system of M I S. M I S के सब सिस्टम पूछे गए थे, एम आई एस भी मैंने आपको करवाया हुआ था क्वेश्चन। इसके सब सिस्टम आपका पूछा गया था, दो तरह के सब सिस्टम शायद आपको पूछे गए थे, तो ऑप्शंस में क्या थे वो मुझे नहीं मालूम, क्योंकि इसके सब सिस्टम बहुत सारे होते हैं। लीडरशिप स्टाइल पूछा गया था। लीडरशिप स्टाइल के अंदर आपको बोला गया था कि एक ऐसा लीडर है जो क्या करता है, खुद ही डिसीजन लेता है, अपने अपने डिसीजन खुद लेता है, सेल्फ डिसाइड करता है हर चीज़ को, और जो उसे सही लगता है वही वो चीज़ करता है, यानी कि जो उसको सही लगेगा वही करेगा वो। तो उस चीज़ को ऑटोक्रेटिक स्टाइल बोलते हैं। ये मैंने सारे आपको अलग अलग कराए थे, लेजिसफेयर कराया था आपको, इसके अलावा डेमोक्रेटिक कराया था, ऑटोक्रेटिक कराया था, तो ये अलग अलग थे। अकॉर्डिंग टू मी इसका आंसर होना चाहिए जो ऑटोक्रेटिक है, क्योंकि इसमें आप किसी को पार्टिसिपेट, आप किसी को यहाँ पे अपने जो सबॉर्डिनेट हैं उनको इंक्लूड नहीं करते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप काम करते हैं, जो आपको सही लगेगा वही आप करेंगे और डिसीजन भी आप ही का होगा। उसके बाद काइनेसिक्स का प्रॉब्लम, काइनेसिक्स आपसे पूछा गया था, काइनेसिक्स क्या होता है, तो ये मैंने आपको जब कम्युनिकेशन मैं करवा रहा था उस समय मैंने बोला था कि बॉडी लैंग्वेज को काइनेसिक्स बोला जाता है, कैसे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। और मैंने इसका एग्जाम्पल्स भी आपको दिया था कि हम कैसे, क्या हम कम्युनिकेट कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं होता है, हम कैसे कम्युनिकेट कर रहे हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके एग्जाम्पल में मैंने पहले भी आपको बताया था। तो इसका आंसर बनता था आपका कि बॉडी लैंग्वेज और गेस्चर जो आपके हैं वो आपका सही आंसर बनता था काइनेसिक्स में। फिर आपको बोला गया था यूनिवर्सल बैंकिंग। जब हम बैंकिंग का पार्ट कर रहे थे उसके अंदर हमारा एक नैरो बैंकिंग था, माइक्रो बैंकिंग था, यूनिवर्सल बैंकिंग भी था। तो यूनिवर्सल बैंकिंग के अंदर हमने क्या किया था कि हम क्या देखते थे कि बैंक जो है अपनी सारी एक्टिविटी को परफॉर्म कर रहा है, सारी एक्टिविटी मतलब इंटीग्रेशन ला रहा है अपनी एक्टिविटी में। जैसे एग्जाम्पल मैंने इसका ये दिया था कि आप क्या कर रहे हैं, एक जगह पे आपने अकाउंट खुलवाया, ठीक है ना, एक पर्टिकुलर जगह पे अकाउंट खुलवाया, उसके बाद आप दूसरे शहर में मूव कर जाते हैं अपने एम्प्लॉयमेंट के लिए, तो वो अकाउंट आपका दूसरी जगह भी यहाँ पे चल जाएगा। इसको बोला जाता है आपका एक तरह से यूनिवर्सल बैंकिंग। तो उसमें अलग अलग ऑप्शंस थे, तो आपको जो इंटीग्रेटेड टाइप का लग रहा था जिसके अंदर आप सर्विसेज का एक्सपेंशन करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं, तो वो आपका ऑप्शन सही बनता था इसके केस में। फिर सिमेंटिक बैरियर था, सिमेंटिक बैरियर भी मैंने आपको करवाया था, मैंने आपको बताया था कम्युनिकेशन में कि सिमेंटिक बैरियर आपका क्या होता है, जिसके अंदर आप एक तरह से जो आपके हाव भाव हैं उनसे जो दुविधा उत्पन्न होती है, ये आपका कम्युनिकेशन का बैरियर होता था। इसके अंदर अलग अलग ऑप्शंस थे, जैसा मुझे पता चला इसके अंदर जो सही आंसर बनता था वो एक हिसाब से कल्चर के हिसाब से इसका बैरियर आ सकता है, क्योंकि कल्चर मतलब सबकी लैंग्वेज यहाँ पे अलग अलग होती है, तो उसमें जो बैरियर होता है वो आपका सिमेंटिक बैरियर का पार्ट बन सकता है। क्रोनो फिर आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का पूछा था, बेसिकली सिंपल सा क्वेश्चन है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में डेटा किस बेस पे यहाँ पे सेट किए जाते हैं, तो उसका सही आंसर आपका बनता है टाइम के बेस पे, ठीक है, तो इसका आंसर था टाइम। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि जो आपका सीजनल वेरिएशन होता है वो किसकी वजह से यहाँ पे होता है, तो अलग-अलग ऑप्शन आपके पास थे। सीजनल वेरिएशन, ये ये क्वेश्चन भी हमने टाइप ऑफ वेरिएशन हमने डिस्कस किए हुए थे, राइट। तो इसके केस में जो सीजनल वेरिएशन है वो आपका सीजन की सीजन वाइज आता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था, दिवाली आती है, होली आती है, या उस समय आपकी सेल्स क्या है इंक्रीज कर जाती है, और साथ ही आपका जब डिप्रेशन का टाइम आता है, जिस समय कोई त्यौहार नहीं है, कुछ नहीं है, तो उस समय आपकी जो सेल है वो काफ़ी यहाँ पे गिर जाती है। तो ये वेरिएशन देखने को मिलता है सीजनल वेरिएशन की वजह से, राइट। और इसका दूसरा एस्पेक्ट ये भी देख सकते हैं हम, जैसे बारिश के टाइम पे या जो डिमांड होती है बारिश के कपड़ों की वो यहाँ पे बढ़ जाती है एज़ कंपेयर टू गर्मी के टाइम जो हम यूज करते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपके सीजनल वेरिएशन का पार्ट होती हैं। फिर आपका कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का आया था, इसका फॉर्मूला हमने अच्छे से याद करके पढ़ा हुआ था कि जिसके अंदर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहाँ पे होता है, जब हमारा क्या होता है एम यू एक्स बट्टे price of X equal to होता है आपका एम यू वाई बट्टे प्राइस ऑफ वाई। ये आपका फॉर्मूला बनता था इसके अंदर कि आपका जो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स है उसको डिवाइड करेंगे प्राइस ऑफ एक्स से, तो ये बराबर होगी marginal utility of Y price price of Y के। तो ये आपका सिंपल सा इसके अंदर फॉर्मूला बनता है। फिर आपका था sunk cost fund. Sunk cost fund आपका क्या होता है, बेसिकली इससे क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आपको देखना है। फिर बीआरएस का क्वेश्चन था सिंपल सा, जो आपका बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है, इसका कंप्लीट वीडियो मैंने डाला हुआ है, उसके अंदर एग्जांपल्स भी मैंने आपको करवाए थे कि कैसे इसको सॉल्व किया जाता है। इसके अंदर दो अप्रोचेज होती हैं। पहले तो अगर बैलेंस आपको एज पर कैश बुक दिया हुआ है, ठीक है ना, कैश बुक दिया है तो आपको फाइंड आउट करना होता है एज पर पासबुक यहाँ पे फाइंड करना होता है, और वाइस वर्सा हो जाता है इसके अंदर। अगर आपको पासबुक के थ्रू बैलेंस दिया है तो आपको कैशबुक के बैलेंस को फाइंड आउट करना होता है। क्वेश्चन में आपको एज पर पासबुक दिया गया था और आपको बैलेंस कैलकुलेट करना था एज पर कैशबुक का। तो इस केस में तीन चार ट्रांजैक्शंस आपको दी गई थी, तो कैसे कैसे उसका चेंजेज है ये आपको देखना था, सिंपल सा था। अगर समझ में, अगर बीआरएस में दिक्कत है तो आप मेरी वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर एक वीडियो है, शायद एक वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया था उसको, तो वो थ्योरेटिकल वीडियो है, उसको भी जाके रेफर कर सकते हैं। उसके बाद टेलर पीस रेट सिस्टम यहाँ पे पूछा गया था। इसके काफ़ी क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे और लास्ट टाइम जो एलटी का पेपर हुआ था, उत्तराखंड एलटी के अंदर भी इसका क्वेश्चन आया हुआ था। और आप बिलीव नहीं करेंगे, इसका क्वेश्चन जो एलटी 2018 है उसका भी मैंने सॉल्व कराया था, तो उसके अंदर भी इसका क्वेश्चन पूछा गया था, सेम क्वेश्चन ऐसा ही, लेकिन इसमें थोड़ा सा लैंग्वेज को चेंज कर दिया गया था, बाकी चीज़ें सेम थी। आपसे पूछा गया था कि जो टेलर का पीस रेट सिस्टम है, इसके अंदर मैंने आपको एग्जांपल भी दिया था, याद होगा आपको कि मैंने कहा था जब टेलर कपड़े सिलता है तो वो क्या करता है, आपके अलग-अलग भागों में आपके कपड़े को काटता है सिलने के लिए, तो वो अलग-अलग पीस करता है। ऐसे आपको याद करना था इस चीज़ को। तो tailor piece rate differential plan आपका किस बेसिस पे यहाँ पे वेजेस का पेमेंट करना है, ये आपको पूछा गया था। वर्कर किस बेसिस पे पेमेंट लेते हैं, इसका सही आंसर बनता है मेरे अकॉर्डिंग इफिशियंसी के बेसिस पे। जो जितना ज़्यादा इफिशियंट होगा उतना ज़्यादा उसको बोनस मिलेगा। इसके अंदर मिनिमम वेजेस की गारंटी नहीं होती है, राइट। चलिए ये तो बात थी इसकी। अब एक क्वेश्चन आपका आया हुआ था किससे, सेंट्रलाइजेशन से। मैंने दो टर्म आपको बहुत अच्छे से क्लियर करवाए थे, एक सेंट्रलाइजेशन था, एक डिसेंट्रलाइजेशन था, राइट। मैंने बोला था सेंट्रलाइजेशन वहाँ पे होता है जहाँ पे पावर एक ही जगह पे होती है, एक ही जगह पे बंदा बैठा है, उसके कोई ब्रांचेज ऑफिस नहीं है, कुछ नहीं है, डिवीजन ऑफिस भी नहीं है। उस केस में जो पावर का होता है एक ही जगह से फ्लैक्चुएशन होता है। ये आपको सेंट्रलाइजेशन का पूछा गया था और इसमें आपको एक ऑप्शन चूज करना था सिंपल सा। इसके अपोजिट मैंने डिसेंट्रलाइजेशन बोला था जिसके अंदर जो पावर है उसको यहाँ पे अलग-अलग डेलीगेट कर दिया जाता है, अलग-अलग जो ऑफिसेज हैं, जो ब्रांचेज हैं, जो आपके डिवीजन्स हैं उसके अंदर। तो क्वेश्चन आया था सेंट्रलाइजेशन का। उसके बाद था आपका सोशलिस्ट इकोनॉमी का बेसिकली एक क्वेश्चन पूछा गया था, जिसके अंदर I think socialist economy का दूसरा नाम आपसे पूछा गया था, जिसके अंदर ह्यूमनिस्ट, शायद humanistic economy is also known as ऐसा कुछ बोला गया था। तो वो आपका सोशलिस्ट इकोनॉमी का पार्ट ही होता है, जो आपका जनतांत्रिक इकोनॉमी होती है, अर्थव्यवस्था होती है वो, ठीक है ना। उसके अलावा जो अगला क्वेश्चन था वो आपका सर्विस कॉस्टिंग से पूछा गया था। आपसे पूछा गया था कि जो आपकी एक तरह से सॉरी सर्विस कॉस्टिंग का नहीं, आपसे basically operating costing, operate operate operating costing किस किस फील्ड के लिए यहाँ पे मोस्ट सूटेबल रहती है, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था। अलग-अलग ऑप्शन आपको दिए गए थे, जैसे आपको रिफाइनरी का दिया गया था, उसके अलावा आपका बैच कॉस्टिंग आपको दिया गया था। तो ये आपको इसके अंदर करना था। इसके अंदर आपका सर्विस कॉस्टिंग बेस्ट होता था, क्योंकि सर्विस कॉस्टिंग के अंदर आपके ऑपरेट, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग को यूज किया जाता है, जो आपके सर्विस, सर्विस सेक्टर एरियाज होते हैं उसके अंदर। और जो टाइप्स हैं इसके मैंने पहले भी आपको बताया था कि प्रोसेस कॉस्टिंग कहाँ पे यूज की जानी चाहिए, आपके कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, और एग्जांपल भी दिया था मैंने आपको कि जो आपका एक तरह से अलग अलग आपका जो बाइक सर्विसिंग कराने जाते हो, गाड़ी सर्विसिंग कराने जाते हो, तो आप जो वहाँ पे आपका जॉब कार्ड बनता है तो जॉब कॉस्टिंग वहाँ पे यूज होती है, ये भी मैंने आपको क्लियर किया हुआ था। तो अगर आपने उन सबको देखा था तो बाकी के तीन ऑप्शन तो एलिमिनेट कर ही दोगे। प्रोसेस कॉस्टिंग तो आप ऑब्वियसली नहीं करोगे, दूसरी चीज़ आप जॉब कॉस्टिंग भी नहीं करोगे और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग भी नहीं करोगे, तो बचा क्या, एक ही ऑप्शन आपके पास बचता होगा।
इसके बाद प्रोसेस कॉस्टिंग का एक और क्वेश्चन यहाँ पे आया था, ठीक है ना, जिसके अंदर बोला गया था कि एक जो डिपार्टमेंट है बेसिकली उसके अंदर जो प्रोसेसिंग होती है वो क्या कहलाती है। यहाँ पे अलग अलग आपको ऑप्शन दिए थे, इसके ऑप्शन मुझे नहीं पता क्या हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो प्रोसेस कॉस्टिंग से एक और क्वेश्चन आया। फिर जो क्वेश्चन था आपके पास वो था कि आपके पास प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए यहाँ पे कौन सी कॉस्ट लगती है, ठीक है ना, प्रोडक्ट के किसी प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरिंग के लिए कौन सी कॉस्ट यूज होती है और वो वो हेल्प करती है आपके लिए रेवेन्यू जनरेट करने में, ठीक है, उसकी सेल आउट करके रेवेन्यू जनरेट करने में। अलग अलग ऑप्शन आपके पास थे, तो इसका आंसर बनने वाला था मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट के अंदर ही हम क्या करते हैं, अपने प्रोडक्ट की डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, मैन्युफैक्चर करने की बात करते हैं, जिसको यहाँ पे सेल आउट करके रेवेन्यू का जनरेशन किया जा सकता है। तो ये भी हमने अच्छे से डिस्कस किया हुआ था। अब ये तो बात थी, इसके बाद था आपको एक टोटल फिक्स कॉस्ट का फंडा पूछा गया था। मॉडर्न थ्योरी के अनुसार आपसे पूछा गया कि total sorry average fix cost आपसे पूछी गई थी कि average fix cost curve A F C आपका मॉडर्न थ्योरी के अनुसार कैसा यहाँ पे शो करता है, यानी कि कैसा ये एक तरह से इंटरप्रेट करता है। तो इसका कॉन्सेप्ट ऐसे था कि मॉडर्न एरा में क्या बोला जाता है, जैसे जैसे आप अपने इनपुट को इंक्रीज करते हैं, राइट, जैसे जैसे अपने ज़्यादा आउटपुट आप करते हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन आप करते हैं, वैसे वैसे आपकी फिक्स कॉस्ट यहाँ पे कम होती जाती है। तो इसका था कि आपका निगेटिवली स्लोप करती है, इस तरह से बेसिकली स्लोप करती है, निगेटिवली स्लोप। क्योंकि यहाँ पे देखिए होता क्या है, ये आपका मैंने बना दिया। इस केस में पहले नॉर्मल सी ये आपकी क्या होती है, फिक्स कॉस्ट आपकी यहाँ पे होती है, ठीक है ना, ए एफ सी मान लेते हैं एवरेज फिक्स कॉस्ट। तो उस केस में जैसे जैसे आप अपने प्रोडक्शन को इंक्रीज करेंगे तो ये कॉस्ट आपकी धीरे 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 कम होती जाएगी। और ऑब्वियस सी बात भी है ना, जैसे देखिए आपकी one thousand rupees fix cost है, राइट, इसको मान लेते हैं वन थाउजेंड। अब आपने टेन यूनिट यहाँ पे प्रोड्यूस किए तो आप देखिए आपके पास हंड्रेड पर यूनिट की fixed cost, average fixed cost निकल के आ रही है। अब आप यहाँ पे ट्वेंटी यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो आपके पास कितना निकल के आ रही है, फिफ्टी की निकल के आ रही है। तो ये क्या हो रहा है, एक तरह से रिड्यूस होते जा रहा, नहीं जा रहा, तो ये आपका निगेटिवली स्लोप करेगा। ये आपको यहाँ पे राइट ऑप्शन टिक करना था। उसके बाद जो क्वेश्चन पूछा गया था वो आपको आया था प्योर रेवेन्यू रिसिप्ट का क्वेश्चन पूछा गया था। रेवेन्यू और जो कैपिटल रिसिप्ट है इसको भी हमने डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमने देखा था कि जो आपके लॉन्ग टर्म से रिलेटेड होती है, कैपिटल एसेट से रिलेटेड होती है, वो आपकी कैपिटल नेचर की होती है, कैपिटल रिसिप्ट बोलते हैं। और रेवेन्यू हमारा वो होता है जो हमारे बिजनेस के लिए या डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए होता है। तो उसमें मुझे पता चला कि उसमें एक ऑप्शन था जो आपका क्या था, रेंट रिसिप्ट का था। तो इसका सही आंसर मेरे हिसाब से वही बनना चाहिए, क्योंकि ये आपकी एक प्योर क्या है, कुछ डिस्काउंट के थे, कुछ प्रीमियम के कोई ऑप्शन थे, तो मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर बनना चाहिए जो आपका रेंट रिसीव्ड है वो सही होना चाहिए। ये आपका प्योर एक जो रेवेन्यू रिसीप्ट है वो यहाँ पे होता है।
उसके बाद है आपका शेयर फॉर फीचर का क्वेश्चन पूछा गया था और ये क्वेश्चन आपका जो मैंने पहले ही आपको बोला था कि ये क्वेश्चन कम से कम जो एग्जामिनर है उसका हर जगह फेवरेट क्वेश्चन है। कौन से क्वेश्चन कि शेयर जब हम फॉरफिट कर लेते हैं, पहली चीज़ तो फॉरफिट कर लिया, उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, यहाँ पे एक सेकेंड री इश्यू करते हैं, ठीक है ना। पहले फॉरफिट कर लेते हैं, उसके बाद उसको री इश्यू करते हैं। तो आपसे पूछा गया री इश्यू के टाइम पे कितना परसेंट डिस्काउंट, कितना डिस्काउंट आप यहाँ पे ऑफर कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या बनता था, जितना आपने फॉरफिट किया हुआ है अमाउंट उससे ज़्यादा आप यहाँ पे नहीं कर सकते। तो मैक्सिमम जितना अमाउंट आपने फॉरफिट किया हुआ है तो उतने का आप री इश्यू पे डिस्काउंट दे सकते हैं। सिंपल सा ये पूछा गया था आपसे। उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन था जो मुझे जो है उसमें अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पूछा गया था आपको कि अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं बेसिकली ट्रांजैक्शंस के रिकॉर्डिंग के लिए। तो वो आपका बनता था जी ए ए पी गैप का, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल। ये आपका गैप के बेसिस पे जो ट्रांजैक्शंस है वो यहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं आपके सॉफ्टवेयर्स, जैसे टैली है आपका, इसके अलावा और भी हैं आपके, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन थे गाइस, कुछ सिक्सटी सिक्सटी फाइव के आसपास क्वेश्चन मैंने आपसे डिस्कस किए और इसमें मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट जो क्वेश्चन है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं। बस फंडा ये था कि थोड़ा सा आपको अपना कॉमन सेंस यूज करना था और थोड़ी सी अपनी जो प्रैक्टिकलिबिलिटी प्रैक्टिकेबिलिटी होती है ना आपकी, उसको यहाँ पे इंक्रीज करना था, यानी कि कैसे आप अपनी चीज़ों को प्रैक्टिकली अप्लाई कर पाएंगे और यही आपको यहाँ पे करना था। बाकी कुछ क्वेश्चन तो एज it is जैसे हमने किए वैसे ही वहाँ पे उठ के आए हुए हैं। बाकी के क्वेश्चन पता चलेंगे तो उसको सेकंड पार्ट में भी डिस्कस करेंगे। और जो इवनिंग शिफ्ट में अभी जिनका एग्जामिनेशन हुआ है तो अपने रिव्यू को ज़रूर शेयर करें, उनका एग्ज़ाम कैसा हुआ। और ओवरऑल एग्ज़ाम्स की मैं बात करूँ रिव्यू के बेसिस पे, वैसे तो हम अभी पोल डालेंगे, पोल के हिसाब से पता चलेगा कि कैसा एग्जामिनेशन था, क्या था। बट जो एक्चुअली मुझे पता चला है तो उसके हिसाब से एग्जामिनेशन आपका इजी नहीं था बिल्कुल, ठीक है ना, क्योंकि इसकी थोड़ी सी फॉर्मेट में चेंज कर दिया गया एग्जामिनेशन के, जो मल्टीपल ऑप्शंस वाला था एक, ठीक है ना, उसके अलावा अलग अलग तीन चार क्वेश्चन थे मल्टीपल ऑप्शंस वाले, और थोड़ा जो थ्योरेटिकल पार्ट था ना वो थोड़ा हाई लेवल का पूछा गया था जो पिछले साल के क्वेश्चन थे उसके अकॉर्डिंग। बट जो कॉन्सेप्ट था वो सेम ही था जो मैंने आपको डिस्कस की ये क्वेश्चन, तो ये तो सेम मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन थे, बट कुछ क्वेश्चन थे जो आपके एक तरह से हाई लेवल के हम कह सकते हैं, तो हम मॉडरेट लेवल का पेपर को बता सकते हैं, ठीक है, ज़्यादा टफ भी नहीं है और ज़्यादा ईजी भी नहीं है बिल्कुल। तो उस केस में मॉडरेट टू हाई इसको हम कंसिडर कर सकते हैं। बाकी का जो रिव्यू है वो तो हम एक्चुअल जब तीनों पेपर, तीनों शिफ्ट के पेपर कम, तीनों दिन के पेपर हो जाएंगे, उसके बाद एक पोल डालेंगे, पोल कंडक्ट करेंगे और फिर जो रिव्यूज हैं वो लेंगे। उसके बाद फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनती है या जो हम एक्सपेक्टेड मेरिट लिस्ट की बात करते हैं, एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेड कटअप की बात करेंगे, तो फाइनली पेपर कंप्लीट होने के बाद ही हम यहाँ पे कर पाएंगे। और लास्ट में जो कल के लिए एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं उनको थोड़ा सा प्रोसीजर भी बता दें कि क्या चल रहा है वहाँ पे।
तो एग्जामिनेशन आपका ऑनलाइन होना है कंप्यूटर पे। आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे बेसिकली आधा घंटा पहले पहुंच जाना ज़रूर, ठीक है ना। आधा घंटा पहले प्रेफरेबल है आपके लिए पहुंचना। और साथ में जो आपकी दो फ़ोटोज़ हैं उनको कैरी करना, एडमिट कार्ड आपको कैरी करना है, साथ में पेंसिल और रबर जो इरेजर है, उसके अलावा आपका जो कटर है वो आप साथ में कैरी कर सकते हैं। ऑर्नामेंट्स कोई भी लेके ना जाएं। अगर आपके मैरिड लोग हैं आप लोग, या ऐसे कुछ है आपने पहना हुआ है जो आभूषण जिसको बोलते हैं, या ऐसा कुछ कान वान का ये सब, तो वहाँ पे आपको उतारना पड़ जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपके चेक होगा और जो मशीन है वो आपके डिटेक्ट कर जाएगी। तो इस केस में उसको घर पर ही रख के जाएँ, जो आपका बहुत ज़रूरी है उसको लेके जाएँ। बाकी उसके अलावा आपको कुछ भी ले जाने की ज़रूरत नहीं है ऑर्नामेंट्स के केस में। और लड़के लोग भी अगर बेल्ट वेल्ट आप लोग अगर कैरी ऐसे पैंट पहन के जाएंगे जो बेल्ट भी आप उतार लें तो वो आपके लिए एक तरह से ज़्यादा अनकंफर्टेबल यहाँ पे ना लगे, क्योंकि वहाँ पे बेल्ट भी आपसे उतरवाई जा रही है। तो ये बातों को आपको ध्यान में रखना है। उसके अलावा जो एग्जामिनेशन है वो आपका कंडक्ट किया जाएगा नाइन थर्टी से, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप वहाँ पे पहुँच सकते हैं। तो यही सब था एग्जामिनेशन के बारे में। अपने रिव्यूज़ और अपने जो बातें हैं वो आप कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। एक्चुअली मैं लाइव करने वाला था ये सेशन को, बट यूट्यूब के कुछ नाकामियाँ या कुछ भी कह सकते हैं, तो ये लाइव का जो वो है उन्होंने यहाँ पे डिसेबल किया हुआ फ़िलहाल, तो उस केस में हम यहाँ पे इसको नहीं कर पाए। सो I hope कि अगर तब तक आपका नेक्स्ट सेशन तक इसको अगर सही हो जाए तो हम लाइव यहाँ पे जुड़ पाएंगे, बट नहीं हो पाया तब भी हम वीडियो के माध्यम से मिलते रहेंगे। कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और हमारे जो कोर्सेज़ हैं, हमारे जो फ्री ऑफ कोर्स मैंने आपको प्रोवाइड करवाया मटेरियल, उससे कितनी हेल्प मिली आपको ये भी बताना जिनका एग्जामिनेशन हो चुका है। तो thank you so much, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक आप अपनी पढ़ाई कीजिए। ऑल the best कल वालों के लिए, बाय बाय।